चलो दोस्तों तो अब हम लोग टेराफॉर्म लेक्चर थ्री की तरफ चल रहे हैं। लास्ट वाले वीडियो में हम लोगों ने टेराफॉर्म लैब पार्ट वन कर लिया था और ये हमारा लैब पार्ट टू है और टेराफॉर्म लेक्चर नंबर थ्री। तो जैसे कि लास्ट वाले वीडियो में मैंने आपको छोटा सा एक डेमोन्स्ट्रेशन प्रैक्टिकल करके ये दिखाया था, अब मैं आपको थोड़ा सा ये बताना चाहता हूँ कि टेराफॉर्म की वेबसाइट पे जाके उनके डॉक को कैसे रीड करना है और कैसे अंडरस्टैंड करना है, उसको फॉलो कैसे करना है ना। तो आप लोगों को याद होगा कि मैंने इसको बंद कर देता हूँ। मैं सबसे पहले कहाँ पे गया था, गूगल पे गया था और यहाँ पर लिखा था मैंने टेराफॉर्म इंस्टॉलेशन। इसको देख के हमने टेराफॉर्म को इंस्टॉलेशन कर लिया था। फिर हम अंदर गए थे, फिर इधर प्रोवाइडर रेफरेंस में गए थे हम लोग, उसके बाद हम लोग नीचे आए थे, ठीक है, ए डब्ल्यू पे गए थे। तो यहाँ से हम लोगों ने ये वाला सिंटेक्स निकाल लिया था, ये ऊपर वाला, राइट। नीचे वाला सिंटेक्स भी हमने यहीं से बैठ के निकाले थे। कैसे निकाले थे, ई सी टू बनाना चाहते थे तो हम लोग ई सी टू वाले सेक्शन में गए थे यहाँ पे, और यहाँ पे गए थे हम लोग इंस्टांस के अंदर, ये, ठीक है। उसके बाद हम लोगों ने सीधे नीचे आया और ये वाला पैरामीटर कॉपी करके यूज कर लिया था। हमने इसको अंडरस्टैंडिंग ही नहीं किया ये क्या बोल रहा है, ठीक है ना। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही समझाऊंगा कि टेराफॉर्म की वेबसाइट में जाके कोड वहां से कॉपी करके लेके आना है और अपने फाइल में पेस्ट करके यूज करना है, कोई याद नहीं करना, आपको रटना नहीं है यहाँ पे। तो इसको अंडरस्टैंडिंग कैसे करते हैं ये चीज मैं इस वीडियो में बताऊंगा, जिससे आप लोगों को इजी हो जाएगा। इंडस्ट्री में आप काम करेंगे तो आपको टेंशन नहीं है कि यार कोड का सिंटेक्स क्या है, कुछ नहीं, सब सारा का सारा वेबसाइट में आके फाइंड आउट करना है। तो सब कुछ यहाँ पे पड़ा हुआ है, बस आपको अंडरस्टैंडिंग करना है, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है। तो इस वीडियो में मैं आपको यही चीज बताऊंगा, इसी कोड को कॉपी करके मैं चला के दिखाऊंगा और इसका मतलब क्या यही चीज बताऊंगा। जब हम लोग एक्सपर्ट हो जाएंगे तब हम लोग अंदर खुद से फाइल पे लिखा करेंगे। अभी हम लोग इनको कॉपी करते हैं एज it is, ठीक है। चलो, तो ये तो आपको पता है प्रोवाइडर एडब्ल्यूएस और ये रीजन, यहाँ पे एक्सेस की सीक्रेट किया गया, राइट। ये चीज समझो यहाँ पर ये क्या बोल रहा है, है ना। तो एक काम करता हूं मैं, ये पूरा का पूरा यहां से उठाया मैंने, पूरा इसको ऐसे कॉपी करता हूं, फिर समझाता हूं। ये चीज मैं यहाँ पे छोड़ दे रहा हूं। क्यों छोड़ रहा हूं? क्योंकि अगर मैं अपनी फाइल में आऊं तो मैंने पहले से डिफाइन कर रखा है, ये तो सेम ही रहेगा एक प्रकार से, है ना। चलो, तो मैं इसको यहां से हटाता हूं, पुरानी वाली चीजें जो थी हमने लास्ट वीडियो में लिखा था, ये मैंने यहां पर किया पेस्ट, सॉरी दोबारा हो गई, इसको वापस से कॉपी करता हूं मैं, ठीक हो गया। चलो अब समझो ये क्या बोल रहा है। देखो ये data, right, data A W S underscore A M I Ubuntu, इसका मतलब क्या है, ये पहले जाएगा एक डेटा ढूंढेगा, है ना, उबंटू ए एम आई को ढूंढेगा, एक ए एम आई ढूंढेगा, ओएस वेंडर कौन होगा, उबंटू, ठीक है। मोस्ट रिसेंट मतलब एकदम लेटेस्ट वाला। अगर उसे उबंटू मिल भी जाता है तो अब उसके अंदर भी फिल्टर करेगा वो। क्या फिल्टर करेगा, देखो यहाँ पे फिल्टर लिखा हुआ है, क्या फिल्टर करेगा, ये वाली इमेज फिल्टर करेगा, पूरा पाथ उबंटू के अंदर image, H V M, S S D base hard disk, ये पूरा का पूरा फिल्टर करेगा। अब हो सकता है कि ये वाले फॉर्मेट की भी बहुत सारे इमेज हो, तो उसमें भी फिल्टर करेगा क्या, जिसका वर्चुअलाइजेशन टाइप क्या हो, एच वी एम, ठीक है। उसके बाद ये जो फिल्टर कर रहा है ये इस ऑनर की इमेज को फिल्टर करेगा। ये किसी बंदे ने इमेज बना के डब्ल्यू में अपलोड किया होगा तो ये ऑनर आईडी है, है ना। अगर आपको देखना चाहते हो तो देखो ऐसे दिखाता हूं, ये ऑनर आईडी मैं यहां से कॉपी किया, यहां पे चलता हूं, दिखाता हूं अभी मैं आपको। देखो जब आप इंस्टेंस लॉन्च करते हो ना, लॉन्च किया, देखो यहां पे मैं ऑनर आईडी डालता हूं, एंटर किया, ये देखो इस ऑनर आईडी से इतने सारे इमेजेस यहां पर है। देखो ये देख रहे हो आप लोग ये। तो अगर मैं कोड में आऊं तो देखो यही वाली है, देख सकते हैं आप लोग, क्लियर। देखिए जरा यहाँ पे, ये देखें स्टार लगा दिया आगे कि आगे एक्स्ट्रा वर्ड वो अपने आप उठा ले, क्लियर। तो ये देखो है ना, ये देखो ये हैज लगा के नाम दे सकते हो आप ना, कोई मैसेज पास करना चाहते हो, जैसे ये रिसोर्सेस क्या कर रहा है, ऊपर कुछ मैसेज पास कर, पास करना चाहते हो, हैज लगा के आप लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। अब नीचे क्या कर रहा है, अगला रिसोर्स बना रहा है, ए डब्ल्यू एस अंडरस्कोर इंस्टेंस, नाम क्या रख रहा है, वेब ए एम आई। अब देखो यहां पर ए एम आई I D इसने नहीं डाला, इसने क्या डाला पता है, इसने एक पैरामीटर पास किया है, है ना, एक रेफरेंस दे रहा है। किसको रेफरेंस दे रहा है, ऊपर में क्या है यहां पर देखो data dot A W, data dot A W S underscore A M I, इसका मतलब क्या है, डेटा यहां से उठाया, dot A W C M I देखो यहां से उठाया, और Ubuntu dot I D, Ubuntu dot I D अपने से ऐड किया। तो जो मैं आपको लास्ट वीडियो में बता रहा था ना, यहाँ पे जो नाम दे रहा हूं इसकी जो वैल्यू होती है आगे चल के, उसकी वैल्यू ये होती है कि आगे आप किसी रिसोर्स में रेफरेंस पास कर रहे हैं। तो यहां पर जो नाम आपने दिया वो यहां पे देखो रेफरेंस पास कर रहे हो आप। तो ये आपने यहां पर स्पेसिफिक ए एम आई I D नहीं दिया, रेफर कर दिया आपने ऊपर में, है ना। चलो इंस्टेंस टाइप देखो टी थ्री डॉट माइक्रो, और ये टैग क्या है दे दिया, ये आपको समझ में आ गया होगा। चलो इसको रन करके दिखाता हूं मैं अब आपको, तो आपको क्लियर होगा।
तो मैं इसको फाइल को सेव करके बाहर आया और टेराफॉर्म प्लान करता हूँ एक बार। डन। देखो सारी चीज़ आप पढ़ सकते हो क्या क्या रिसोर्सेज बनाएगा। अब मैं यहाँ पे टेराफॉर्म अप्लाई करता हूँ। डन, यहाँ पर मैंने यस किया। डन हो गया। चलो देखते हैं हम लोग यहाँ पर EC2 रनिंग इंस्टांस देख सकते हो, बन गया ये, परफेक्ट। ठीक है, चलो तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया इस, इसका मीनिंग क्या है। ये पूरा का पूरा फिल्टर किया है इसने, है ना। थोड़ा सा और नीचे आते हैं, एक और एग्जांपल देख लेते हैं इन्हीं का। ठीक है, थोड़ा सा नीचे और आ जाओ। अब देखो ये वाला एग्जाम्पल देखो क्या कर रहा है। इस वाले एग्जाम्पल में ये बोल रहा है पहले बनाया, बनाएगा वीपीसी, है ना, A W underscore VPC, ये तो सेम रहेगा। नाम इसने रखा देखो माई अंडरस्कोर वीपीसी, सीआईडीआर ब्लॉक ये दे रहा है, टैग दे दिया उसने। फिर उसके बाद सबनेट बना रहा देखिए, है ना, A W underscore subnet, subnet का नाम ये रख रहा है। लेकिन अब ये सबनेट किसके अंदर बना रहा है, कौन सी वीपीसी में, तो वीपीसी आईडी में इसने किसी वीपीसी का आईडी नहीं दिया, इसने रिफ, रिफर कर दिया ऊपर। क्या बोला, A W S underscore VPC, ये देखो, है ना, dot my VPC dot ID, देखो रिफर कर दिया इसने कि भाई इसके अंदर बन जाना, इसीलिए इसकी वैल्यू इतनी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, है ना। सीआईडीआर ब्लॉक अवेलेबिलिटी जोन दे दिया उसने, है ना, टैग नेम दे दिया। अब आगे नीचे और क्या बोल रहा है, रिसोर्स, एक रिसोर्स और बना रहा है जिसका नाम क्या है, जिसका ये predefined parameter AWS underscore network underscore interface, मतलब एक इंटरफेस कार्ड बना रहा है जिसका नाम फू रखा है ये। अब ये इंटरफेस कार्ड कौन से सबनेट में बना रहा है, तो यहाँ पर कोई सबनेट की आईडी नहीं है, ये ऊपर सबनेट, ऊपर जो सबनेट बना उसको रेफर कर दिया। देखो एडब्ल्यूएस अंडरस्कोर सबनेट, ये देखो, है ना, डॉट माई अंडरस्कोर सबनेट, देखो ये डॉट बीच में डॉट कर दिया और डॉट आईडी अपने से ऐड कर दिया इसने, है ना, प्राइवेट आईपी दे दिया उसने इंटरफेस को, इंटरफेस का नाम दे दिया। अब देखो ये बना रहा है एक रिसोर्स, अब ये इंस्टेंस फिर बना रहा है एडब्ल्यूएस अंडरस्कोर इंस्टेंस, नाम इंस्टेंस का फू, एएमआई आईडी। अब इसने यहाँ पर एएमआई आईडी पास किया है। अगर मैं दो ऊपर वाला जो एग्जांपल किया अगर वो, वो भी इसके अंदर ऐड कर दूं तो मुझे इंस्टेंस एएमआई आईडी देने की जरूरत नहीं, मैं यहाँ पे भी रेफर पास कर सकता हूँ, है ना। इंस्टेंस टाइप इंस्टेंस के अंदर कौन सा इंटरफेस, ये भी वही रेफरेंस पास किया है, और क्रेडिट स्पेशलाइजेशन सीपीयू अनलिमिटेड कर दिया। चलो कॉपी करके रन करके देखते हैं तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा कैसे होता है ये। कॉपी किया मैंने इसको यहाँ पे, है ना, और इसको मैंने क्रिएट किया था, जिसको मैं कर देता हूँ पहले डिस्ट्रॉय, है ना। अब मैं चाहूँ तो रख के चला सकता हूँ, लेकिन मैं डिस्ट्रॉय कर रहा हूँ। अभी हम लोग एकदम बिगनर लेवल पे चल रहे हैं, एक्सपर्ट तक जाएंगे, राइट। जब हम एक्सपर्ट हो जाएंगे तो हम ऐसे भी एग्जाम्पल करेंगे कि फाइल खुद बनाएंगे और फाइल के अंदर सारा पैरामीटर खुद से लिखेंगे। अभी हम लोग बिगनर में हैं, इसीलिए मैं टेराफॉर्म की वेबसाइट से जाके कोड को कॉपी कर रहा हूं और पेस्ट कर रहा हूं और आपको समझा रहा हूं, है ना। जब आप पांच छह एग्जाम्पल इस तरीके से कर लेंगे तो आप लोगों को कॉन्फिडेंस लेवल हाई हो जाएगा। उसके बाद फिर हम लोग एक्सपर्ट लेवल पे पहुंचेंगे। डन। चलो ओपन करते हैं अपनी फाइल को, सेम फाइल में ये रिमूव कर लेता हूं मैं सारी चीजें। चलो पेस्ट करते हैं, एक बार और समझा देता हूं, है ना, कंफ्यूजन नहीं होने का। क्या कर रहा है ये, एक रिसोर्स बनाएगा जिसका नाम रखेगा A W S underscore V P C, sorry A W S underscore V P C, ये प्री डिफाइंड पैरामीटर ये नाम रख रहा है, ठीक है ना। सी ब्लॉक टैग दे दिया उसने, है ना। अगला रिसोर्स क्या बना रहा है, सबनेट, नाम क्या रखा है ये। अब ये सबनेट किस वीपीसी के अंदर बना रहा, तो यहां पर इसने किसी भी वीपीसी, एग्जिस्टिंग वीपीसी के आईडी को यहां पे लाके नहीं रखा। इसने बोला ऊपर वाले रिसोर्स में जो वीपीसी बना है उसके अंदर बनाइए, तो इसने रेफरेंस पास किया है, है ना, पूरा का पूरा। कैसे, AWS underscore VPC dot my underscore VPC, जो यहां पे दोगे वहीं पे डॉट आईडी ऐड कर दिया। अवेलेबिलिटी जोन इस जोन के अंदर बना रहा, ये सी ब्लॉक है, है ना। तो मैं यहाँ पे अवेलेबिलिटी जोन अभी चेंज कर देता हूँ क्योंकि प्रोवाइडर मैंने ऊपर रीजन ये दिया है और ये डिफरेंट रीजन का जोन है, तो चलेगा तो मुझे एरर दे देगा। तो मैं सेम मतलब जो यहाँ पे रीजन दिया है इसी रीजन का जोन दे देता हूँ, है ना, मेरे को दिक्कत ना हो। तो मेरे को याद है US east hyphen one A, northern Virginia region का जोन ये है, one A one E F ऐसे होता है, राइट। ऐसे यहाँ पे टैग हो गया। इसी तरीके से अगला रिसोर्स क्या कर रहा है, एक नेटवर्क इंटरफेस कार्ड बना रहा है जिसका नाम ये रखेगा। इस नेटवर्क इंटरफेस कार्ड को कहाँ बनाएगा, ऊपर जो सबनेट बनाया उसके अंदर बनाएगा। यहाँ पे रेफरेंस पास किया, उस नेटवर्क इंटरफेस कार्ड में प्राइवेट आईपी ये दे दिया इसने, है ना, टैग ये दे दिया। और देन उसके बाद अगला रिसोर्स यहाँ पर ये बना रहा है, देखो इंस्टेंस, है ना, जिसका नाम फू रखेगा। इंस्टेंस की ईएमआई आईडी इसने यहाँ पे पास कर दिया। अब हमें नहीं पता ये कौन सी ईएमआई आईडी है, तो मैं अपने नॉर्दर्न वर्जीनिया के अंदर जाके ईएमआई आईडी को यहाँ पे डालता हूँ, नहीं तो बाद में एरर देगा मुझे, है ना। तो चला मैं यहाँ पर लॉन्च किया, ये एएमआई आईडी मैंने यहाँ से कॉपी कर लेना है। मैंने इसको यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पर मैंने इसे पेस्ट करना है। डन। चलो अब ये क्या है, ये कुछ नहीं, एक मैसेज पास कर रहा है, इसका मतलब क्या है ना। तो मैं लिख दिया यहाँ पर माई ए एम आई, कुछ भी लिख दो कोई फर्क नहीं पड़ता। ऐसे ऊपर भी आप चाहो तो मैसेज पास कर सकते हो। चलो अब इंटरफेस कार्ड है ना, ये इंटरफेस कार्ड अटैच करेगा, डिवाइस जीरो, और नीचे बोल दिया उसने credit specialization CPU credit unlimited, right. चलो अब इसमें थोड़ा समझने वाली बात एक और बता देता हूँ, जो ध्यान आपको रखना चाहिए जिस चीज का। इसमें आपको जो ध्यान रखना है ना, वो ध्यान ये रखना है, ये ब्रैकेट यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये ब्रैकेट क्लोज, ये एक रिसोर्स है जिसका ब्रैकेट यहाँ स्टार्ट हुआ, ये क्लोज हुआ, बीच में ये क्यों आ गया, क्योंकि उसने एक और टैग पैरामीटर ऐड कर दिया। अगला रिसोर्स इसका ब्रैकेट यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये क्लोज हुआ, है ना। अगला रिसोर्स का ब्रैकेट यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये क्लोज हुआ। ये चीज थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा, नहीं तो आपको एरर देखने को मिलेगा जब आप इसे रन करेंगे तब, ठीक है। इसका ब्रैकेट यहाँ से स्टार्ट हुआ, ये क्लोज हुआ, क्लियर। चलो फिर हम लोग इसको रन करके देखते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर क्या करना है, टेराफॉर्म प्लान करने हैं। डन। तो यहाँ पे आप पढ़ सकते हो, देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, चार बनाएगा, चार रिसोर्सेज इसने रेडी करने हैं। आप पूरा स्क्रॉल करके पढ़ सकते हो, वीपीसी वगैरह सब कुछ रेडी करेगा ये, है ना। अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, टेराफॉर्म अप्लाई कर देता हूँ, टेराफॉर्म अप्लाई, और उसके बाद यहाँ पर मैंने किया यस। तो ये वीपीसी क्रिएटिंग यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग।
देख सकते हैं आप लोग ये क्रिएट कर रहा है। वीपीसी सबनेट देख सकते हैं यहाँ पे बोल रहा है ये, इसने वीपीसी बनाया, फिर सबनेट बनाया, फिर इंटरफेस, फिर इंस्टेंस, राइट, डन हो गया। अब आके आप वेरीफाई कर लें यहाँ पर। तो EC2 में गया मैं, देख सकते हैं इसने इंस्टेंस बनाया, इंस्टेंस पे आई थिंक कोई टैग नहीं था इसलिए उसने चेक कर लेते हैं। हाँ, इंस्टेंस में हमने कोई टैग नहीं दिया, इंस्टेंस के पैरामीटर में तो कोई टैग यहाँ पे नहीं हुआ। जरा आप अगर वीपीसी देखें, वीपीसी इसने बनाया, योर वीपीसी में आ जाए, देख सकते हैं वीपीसी सबनेट देख सकते हैं आप, राइट। तो उम्मीद करता हूँ समझ आ रहा होगा आप लोगों को। इसी तरीके से अगर मुझे डिस्ट्रॉय करना है तो क्या करना है, टेराफॉर्म डिस्ट्रॉय, चलो ये डिस्ट्रॉय हो रहा है। इसी तरीके से सारे एग्जाम्पल्स यहाँ पर हैं, राइट। यहाँ से आप देख देख के दो चार दस एग्जाम्पल्स करें जिससे आपको कॉन्फिडेंस आएगा। उसके बाद फिर आप अपने सेल्फ लेवल पे कोड लिखना है ना। जैसे कि अगर वीपीसी मुझे सेपरेट वीपीसी बनाना है, आईएम यूजर बनाना है, यहाँ चले जाएं, देखिए आईएम यूजर बनाना है, यहाँ पे आप चले जाएं, राइट। ये सब कैसे क्रिएट करते हैं सारा कुछ बता देगा ये, आईएम यूजर कैसे बनाते हैं, हर चीज़ यहाँ पे पड़ा हुआ है। वीपीसी से रिलेटेड कुछ करना है तो यहाँ आ जाएं, वीपीसी बनाना है, गेटवे बनाना है, एसीएल बनाना है, रूट टेबल, सब कुछ यहाँ पर देखो वीपीसी बनाना है, ये देखो सारा कोड यहाँ पर पड़ा हुआ है, देख सकते हैं आप लोग। क्लियर? तो आगे मैं बताऊंगा इनको सारी चीज़ें, आगे भी चल के हम लोग करेंगे इससे।
तो अभी मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ कि जैसे मैंने आपको ये दो लैब हमने कर लिया, तो आप लोग भी अपने से थोड़ा सा दिमाग लगाएं और यहाँ से जाके थोड़ा सा माइंड को लगाएं और इसको देख देख के प्रैक्टिकल करें, जिससे कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा, राइट। फिर हम हम लोग आगे चल के सेल्फ बेस्ड कोड लिखेंगे, जो एक्चुअल में इंडस्ट्री में आप जब बैठते हो तो वहाँ पे इतने छोटे छोटे लाइन के कोड नहीं मिलेंगे आपको, हो सकता है वहाँ पर आपको दस दस पेज के मिलेंगे कोड, बीस बीस पेज के कोड मिलेंगे, और वहाँ उस कोड के अंदर कौन सी चीज़ें कहाँ पे रिफर हो रही हैं, राइट। इंडस्ट्री में तो ऐसा होता है कि अभी जो मैं वेरिएबल पास कर रहा हूँ, वेरिएबल किसी डिफरेंट फाइल में होगा, इस काइंड ऑफ इस तरीके से वहाँ पर आपको देखने मिलेगा, जो हम लोग आगे चलकर देखेंगे करेंगे। मैं अगर डायरेक्टली वो चीज़ यहाँ पे फर्स्ट वीडियो सेकंड लैब में अगर करा दूं तो आपको सर के ऊपर से निकल जाएगा, बोलोगे आप ये बहुत टफ है, इसलिए मैं इसे इजी मेथड से लेके चल रहा हूँ, फिर हम लोग बाद में एक्सपर्ट लेवल पे करेंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये प्रैक्टिकल आपको समझ में आया होगा। इसी के साथ हम लोग इस वीडियो को करते हैं स्टॉप, और अगले वीडियो में मिलेंगे हम लोग अगले प्रैक्टिकल के साथ। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।